Behind, Behind का क्या हिंदी मीनिंग होता है, आइए इस छोटी सी वीडियो में देख लेते हैं। तो दोस्तों Behind का हिंदी मीनिंग होता है पीछे की ओर, पीछे और पीछे। दोस्तों किसी भी चीज़ के पीछे खड़ा होना उसको हम Behind बोलते हैं, या किसी रेस में पीछे होना, इन सब चीज़ों के लिए भी हम इंग्लिश में Behind ही बोल देते हैं। इसके अलावा आपने सुना होगा I am just standing behind you, तो इस सेंटेंस में Behind का मीनिंग पीछे भी हो सकता है। इसके अलावा किसी के समर्थन में खड़ा होना, उसके लिए भी हम इंग्लिश में Behind भी बोल देते हैं। मतलब किसी, आप किसी के समर्थन में खड़े हो तो इसके लिए भी आप बोल सकते हो I am just standing behind you, अब मैं आपके पीछे समर्थन में खड़ा हूँ। तो Behind के कुछ एग्जाम्पल्स भी समझ लेते हैं। They heard the sound of voice behind them, मतलब उन्होंने अपने पीछे आवाज़ों की आवाज़ सुनी। तो उस सेंटेंस में Behind का मीनिंग हुआ पीछे। चलिए इसको एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। The headlights behind provided a sense of false security, मतलब पीछे की हेडलाइट झूठी सुरक्षा का एहसास कराती थी। तो दोस्तों इस सेंटेंस में भी Behind का मीनिंग हुआ पीछे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिलें। और दोस्तों vocabulary bank को आप इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं।